Scratch में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित एक मस्त प्रोजेक्ट बनाना सीखते हैं। इस प्रोजेक्ट में हम स्क्रैच में मशीन लर्निंग से बना एक मॉडल इस्तेमाल करेंगे, जो कि फेस के फीचर्स जैसे नाक, कान, लिप्स या आँखें recognise कर सकता है। साथ ही ये machine learning model facial emotions भी recognise कर सकता है, जैसे smile, whistling, वाइड आइज़ इत्यादि। इस AI मॉडल के साथ आप स्क्रैच में interactive story telling को एक नए लेवल पर ले जा सकते हो।
इसका सर काट दो।
स्टोरी के props अपने आप face में सही जगह fit हो जाएँगे और text और साउंड को आप अपने facial expression से control कर सकते हो।
मोगैम्बो खुश हुआ। मोगैम्बो खुश हुआ। इसका सर काट दो।
ये प्रोजेक्ट बनाने के लिए हमें playground dot raise dot M I T dot E D U slash create इस वेबसाइट से स्क्रैच को लॉन्च करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे को इस वेबसाइट पर मशीन लर्निंग के मॉडल्स मिल जाते हैं जो हम स्क्रैच में यूज़ कर सकते हैं। अभी हम ये Face Sensing का एक्सटेंशन यूज़ करेंगे। Face Sensing में हमारे को ये एडिशनल प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स मिल जाते हैं। यहाँ मैं डिफ़ॉल्ट जो स्प्राइट है इसको डिलीट कर रहा हूँ और फिर मैं वीडियो जो है उसको ऑन कर रहा हूँ। तो ये लाइव व्यू है रिकॉर्ड करते हुए। और अब मैं चाहता हूँ कि मैं अपने फेस पर कुछ props इंक्लूड करूँ जो कि फिर इस मशीन लर्निंग मॉडल पे आधारित हों। तो props हम अपलोड कर सकते हैं या फिर हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो मान लो मैं एक कोई इयरिंग यहाँ पे ड्रॉ करना चाहता हूँ, तो मैं कह रहा हूँ कि ये एक सिंपल सा हमारा इयरिंग है और फिर मैं चाहता हूँ कि ये जो इयरिंग है ये मेरे लेफ़्ट ईयर पे अटैच रहे। तो अगर मैं Face Sensing blocks में जाके ये गो टू इस ड्रॉप डाउन से लेफ़्ट ईयर सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो जैसे ही मैं इसे क्लिक करता हूँ ये ऑटोमेटिकली मेरे लेफ़्ट ईयर पे आ जाता है। और फिर अगर मैं चाहता हूँ कि ये प्रॉप हमेशा मेरे लेफ़्ट ईयर से अटैच रहे, तो मैं इवेंट्स में जाके यहाँ पे व्हेन ग्रीन फ्लैग क्लिक्ड और कंट्रोल में जाके फॉरएवर ये ब्लॉक्स ला रहा हूँ। तो अब हमारी जो कमांड है वो है कि when green flag is clicked forever go to the left ear. तो अब अगर मैं ये कमांड एग्जीक्यूट कर रहा हूँ तो मैं अपना अगर फेस टर्न भी करता हूँ तो ये प्रॉप ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है कि लेफ़्ट ईयर कहाँ पर है और उससे जाके अटैच हो जाता है। हम ट्रांसपेरेंट पीएनजी इमेजेस को भी एज props यूज़ कर सकते हैं। इस प्रोजेक्ट के लिए मैं ऑलरेडी कुछ ऐसे स्प्राइट्स डाउनलोड कर चुका हूँ, तो मैं यहाँ अपलोड स्प्राइट में जाके यहाँ से ला रहा हूँ। मेरे पास एक लेफ़्ट ईयरिंग का ये पीएनजी है जो कि एक PNG with transparent background है। तो यहाँ पर फिर मैं इसको छोटा कर रहा हूँ, तो साइज़ टेन। तो अब ये मेरा जो है ये मेरा लेफ़्ट इयरिंग बनेगा। तो इसके लिए फिर मैं यही जो कोड है इसको यहाँ कॉपी कर रहा हूँ और इस स्प्राइट को मैं अब डिलीट कर रहा हूँ। तो अब जब इसको मैं एग्जीक्यूट करूँगा तो ये मेरे लेफ़्ट ईयर के साथ ये प्रॉप अपने आप मूव हो रहा है। और अगर इसका अलाइनमेंट ठीक नहीं है तो आप कॉस्ट्यूम्स में जाके यहाँ पर कन्वर्ट टू वेक्टर और फिर इसको सिलेक्ट करके आप इसकी पोजीशन जो है वो ठीक कर सकते हो। तो इस तरीके से ये अब मोर और लेस ठीक से मेरे लेफ़्ट ईयर के साथ मूव कर रहा है। और यही प्रोसेस हम फिर रिपीट कर सकते हैं कि हम यहाँ से जाके एक और प्रॉप, एक और स्प्राइट अपलोड कर रहे हैं। इस बार मैं राइट ईयरिंग ला रहा हूँ और राइट ईयरिंग में मैं ये कोड कॉपी कर रहा हूँ और फिर लेफ़्ट ईयर के बदले मैं यहाँ कह रहा हूँ कि go to the right ear और मैं इसका अभी जो साइज़ है वो टेन कर रहा हूँ। और अब अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो ये राइट ईयर पे जा रहा है। अगेन इसका अलाइनमेंट ठीक नहीं है, इसके लिए मैं कॉस्ट्यूम्स में जाके इसको कन्वर्ट टू वेक्टर और फिर इसको ठीक से अलाइन कर रहा हूँ। तो अब ये जो दोनों हमारे हैं इयरिंग्स हैं, ये ठीक से अटैच हो गए हैं। तो बाकी सब जो है ये आपकी इमेजिनेशन पे डिपेंड करता है कि आप और कौन से props बनाकर यहाँ पर मशीन लर्निंग का ये मॉडल यूज़ करते हुए ऐड करना चाहते हो। तो जो मैंने अभी आपको एग्जांपल दिखाया था, इसमें मैंने एक ओल्ड किंग बनाने की कोशिश करी थी। इसके लिए जो props हैं वो मैं ऑलरेडी डाउनलोड करके रख चुका हूँ। तो नेक्स्ट अगर मैं लेफ़्ट आईब्राउ बदलना चाहता हूँ तो मैं ओल्ड किंग यहाँ पे आ, ये मेरा एग्जांपल है, तो मैं यहाँ पर फिर ये लेफ़्ट ब्राउ ला के इसको ठीक से साइज़ कर रहा हूँ। और अब हम चाहते हैं कि ये आ, जो है ये मेरी लेफ़्ट आईब्रो से अटैच हो जाए, तो मैं ये कोड कॉपी करके यहाँ पे कह रहा हूँ go to my left eyebrow, और अब ये जो एक और प्रॉप है ये ऐड हो गया है। एंड अगेन मैं कॉस्ट्यूम में जाके इस, इसको और इम्प्रूव कर सकता हूँ। Same goes for the right eyebrow.
ऐसे ही हम बियर्ड और मुस्टैच भी ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम एक क्राउन ऐड कर सकते हैं। क्राउन ऐड करने के लिए यहाँ पे कोई स्पेसिफिक फेस का फीचर नहीं है, तो हम कर सक, हम ये कर सकते हैं कि हम इसको नोज़ ब्रिज से अटैच कर दें और फिर हम कॉस्ट्यूम में जाके इसकी पोजीशन जो है वो यहाँ से बदल दें। और यहाँ पर अगर हम हेयर ऐड करना चाहते हैं तो आप अगेन कोई पीएनजी इमेज डाउनलोड करके उसको स्प्राइट की तरह यूज़ कर सकते हो, या आप इसी क्राउन की जो हमारी ये इमेज है इसको मॉडिफाई कर सकते हो और यहाँ पेंट कर सकते हो। तो मैं यहाँ से वाइट कलर सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर आ, मैं पेंट कर रहा हूँ। और फिर मैं इसको सिलेक्ट करके मैं यहाँ कह रहा हूँ सेंड टू बैक। तो अब ये हमारी एक, हमने जो हमारा ये क्राउन की कॉस्ट्यूम थी इसको मॉडिफाई कर दिया है और ये अब साथ में हमारा आ, सारे जो props हैं ये तैयार हो गए हैं। तो हम अगर इसको टेस्ट कर रहे हैं तो मैं अपना फेस मूव भी करता हूँ तो ये सारे props अपने आप ठीक से अलाइन हो रहे हैं और आ, और ये आईब्राउज रेज ये सारे फंक्शंस भी जो हैं ये काम कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट स्टेप पर आप अपनी इमेजिनेशन यूज़ करते हुए जो भी स्टोरी बनाना चाहें वो स्टोरी बना सकते हैं। जो मैंने आपको स्टोरी दिखाई थी उसमें मैंने कहा था कि अगर मैं आईब्राउज रेस करूँगा तो ऐसा होगा कि जैसे कि राजा को गुस्सा आया तो गुस्सा आया तो मान लो जैसे राजा लोग कहते थे कि इसका सर काट दो, तो इस तरीके से कुछ हम कहना चाहते हैं। ये करने के लिए हम एक नई स्प्राइट ड्रॉ कर रहे हैं। यहाँ हम text में लिख रहे हैं कि ऑफ विद his head, या आप जो भी चाहो आप वह वो लिख सकते हो। हम इस स्प्राइट के लिए फिर साउंड भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपनी साउंड रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसका सर काट दो, इसका सर काट दो, इसका सर काट दो।
इसका सर काट दो।
और फिर हम चाहते हैं कि ये जो हम हमारी नई स्प्राइट है ये ट्रिगर कैसे हो, तो हम चाहते हैं कि ये ट्रिगर हो बेस्ड ऑन सम expression detected. So क्योंकि हम कह रहे हैं सर, इसका सर काट दो, सो मे बी हम यहाँ कहना चाहते हैं कि अगर आईज़ वाइडन होंगी, गुस्से में राजा देखेगा, तब राजा कह रहा है कि ऑफ विद his head. तो फिर हम हम कह रहे हैं कि when eyes widening is detected तब हम चाहते हैं कि ये जो स्प्राइट है ये डिस्प्ले हो, अदरवाइज़ ये स्प्राइट डिस्प्ले ना हो। तो इसके लिए हम कोड लिख रहे हैं कि when green flag is clicked तब हम चाहते हैं कि ये जो स्प्राइट है ये हिडन रहे, और जब आईज़ वाइडन हो तो ये शो करे, और उसके बाद कुछ सेकंड तक शो करने के बाद maybe maybe two seconds, और उसके बाद ये हाइड हो जाए। तो अगर अब मैं इसको टेस्ट करता हूँ तो ये ऑफ विद his head ठीक आ रहा है। टाइमिंग हम यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। और फिर हम ये भी चाहते हैं कि जो हमने साउंड रिकॉर्ड करी है वो प्ले हो, तो मैं साउंड में जाके यहाँ कह रहा हूँ start show this and then start the sound.
इसका सर काट दो। इसका सर काट दो।
फिर हम एक फाइनल इफ़ेक्ट और ऐड कर लेते हैं जिसमें कि हम कोई और प्रॉप ऐड कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि वो आ, उसका वो जो ट्रिगर हो वो किसी और facial expression या किसी और बॉडी पोज पे बेस्ड हो। तो अगर आप यहाँ पर एक्सटेंशंस पे जाओगे तो हैंड सेंसिंग भी है, तो हम अगर ये हैंड सेंसिंग एक्सटेंशन ऐड करते हैं तो हमारे को यहाँ पर हैंड के बहुत सारे पार्ट्स मिल जाते हैं जो कि ये मशीन लर्निंग मॉडल recognise करता है, जैसे thumb, index finger, middle finger और फिर इन फिंगर्स की बेस, फर्स्ट नकल जो भी है। तो अगर हम यहाँ पे कह रहे हैं कि मान लो जब इंडेक्स फिंगर recognise हो तब मान लो कोई बर्ड है राजा की जो आ रही है, तो इसके लिए हम फिर यहाँ पर एक और स्प्राइट हम ऐड कर रहे हैं और मेरे पास एक स्प्राइट है आ, इस आउल की। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि ये जो आउल है ये हम चाहते हैं कि राजा की इंडेक्स फिंगर से अटैच हो। तो इसके लिए हम कह रहे हैं कि गो टू द यहाँ से इंडेक्स फिंगर और टिप मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। एंड जो कमांड है वो आप जैसा भी बनाना चाहो कि अगर आप चाहो कोई चीज़ से ट्रिगर हो तो अलग बात है, वरना मैं तो अभी सिंपल कह रहा हूँ कि when green flag is clicked forever go to index finger tip. तो ये फिर जो बर्ड बर्ड है ये हमारी इंडेक्स फिंगर से अपने आप अटैच हो जाएगी। और अगर इसकी भी अलाइनमेंट का कोई इशू है तो आप यहाँ कॉस्ट्यूम में जाके इसकी अलाइनमेंट जो है एडजस्ट कर सकते हो।
इसका सर काट दो।
तो इस तरीके से आप मशीन लर्निंग आधारित आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट और interactive story बना सकते हो।
इसका सर काट दो।
अगर आप फेशियल एक्सप्रेशंस के मशीन लर्निंग मॉडल्स यूज़ करते हुए स्क्रैच में और फन प्रोजेक्ट्स बनाना चाहते हो तो Dancing with AI जो वेबसाइट है, उसमें कई सारे और प्रोजेक्ट्स एक्सप्लेन किए गए हैं। आप इनको रेफ़र करके अपनी इमेजिनेशन यूज़ करते हुए मस्त प्रोजेक्ट्स बना सकते हो।
मोगैम्बो खुश हुआ।